हेलो गाइज, आप लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट है आप सभी के लिए वो प्रदान की जाएगी। तो चलिए एक एक करके हम लोग सारी अपडेट को देख लेते हैं क्या आज की अपडेट। लेकिन जो भी साथी हमारे नए चैनल पर या पहली बार toppers hint चैनल पर वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर हर एक अपडेट हंड्रेड परसेंट सही दी जाती है। तो चलिए बढ़ते हैं आज की अपडेट की तरफ।
लेगा तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि oliveboard जो है upsssc Lekhpal परीक्षा के लिए बिल्कुल बेस्ट mock test लाया है और बिल्कुल ही free mock test है। आप सभी लोगों को ये mock test देना चाहिए, क्योंकि ये mock test देने के से आप लोगों को ये पता चलेगा कि आपकी तैयारी कैसे है, कितने क्वेश्चंस आप सही कर पाते हो, कितने क्वेश्चंस आपको आप गलत कर पाते हो। एक अच्छा सा आपको एनालिसिस इसमें मिल जाएगा। और ये टेस्ट जो है हिंदी और अंग्रेजी दोनों में है और बिल्कुल फ्री है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, चलिए मैं बता देता हूँ किस प्रकार से आप इस टेस्ट को बिल्कुल फ्री ले सकते हो। जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक को क्लिक करोगे, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपका ओपन हो जाएगा। इसमें आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डाल देनी है। ईमेल आईडी डालकर जैसे ही आप साइन अप करोगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। इसमें आपको ईमेल आईडी ऑलरेडी पड़ी हुई है, मोबाइल नंबर और पासवर्ड आपको डालकर रजिस्टर कर लेना है। आप रजिस्टर करेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको Lekhpal का जो है टेस्ट यहाँ पर दिख रहा है, आप इसको क्लिक कर दीजिएगा और जैसे ही क्लिक करोगे आपका यहाँ पर टेस्ट जो है स्टार्ट हो जाएगा और आप बेहतरीन तरीके का फ्री टेस्ट आप ले सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तुरंत जाकर इसको एक बार जरूर लगाएं।
सबसे पहली जो अपडेट है वो उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की अपडेट है। आप देख सकते हो 9 नवंबर यानी आज ही की अपडेट है और अभी थोड़ी देर पहले ही अपडेट आई है। तो क्या है अपडेट देखते हैं। आप सभी लोगों के बहुत सारे क्वेश्चंस भी थे, चाहे instagram हो, टेलीग्राम हो, चाहे कमेंट बॉक्स में हो, कि ये जो 25,000 भर्ती जो कांस्टेबल की आने वाली है, आखिर में इसका फंडा क्या है। देखो अगर मैं आपको बता दूं तो अभी जो है इसके लिए कोई ऑफिशियली अपडेट नहीं आई है और इसीलिए मैं कांस्टेबल पर वीडियो को भी बनाया भी नहीं हूं अभी तक। ये मेरी पहली वीडियो है जिसे मैंने कांस्टेबल के बारे में मैंने बात किया है और बहुत सारे कमेंट आप सभी लोगों के लिए। तो एक न्यूज़ जो आज आई है वो मैं आपको बता रहा हूँ आखिर इस न्यूज़ में सच्चाई क्या है। इसमें लिखा है कि उत्तर प्रदेश पुलिस विभाग ने उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड के माध्यम से उत्तर प्रदेश राज्य के 10वीं 12वीं पास होनहार महिला पुरुष अभ्यर्थियों के लिए, महिला और पुरुष दोनों है इसमें, एक नहीं है, के लिए 25,000 सिपाही पदों पर भर्ती के लिए यूपी पुलिस जॉब्स नोटिफिकेशन आमंत्रित करने वाले हैं। यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती 2021 के लिए योग्य एवं इच्छुक उम्मीदवार UP police constable job notification प्रकाशित होने के पश्चात यूपी पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट जो है upppb.gov.in के माध्यम से UP police constable online form प्रस्तुत कर सकते हैं। यूपी पुलिस कांस्टेबल रिक्रूटमेंट 2021 से संबंधित विभागीय विज्ञापन, आवेदन प्रक्रिया, चयन प्रक्रिया, अंतिम तिथि, सिलेबस एवं अन्य जानकारी नीचे तालिका पर अवलोकन कर सकते हैं। UP PVP police constable jobs की तलाश कर रहे बेरोजगार अभ्यर्थी के लिए यूपी पुलिस कांस्टेबल जॉब पाने का सुनहरा, सुनहरा अवसर उत्तर प्रदेश पुलिस में यूपी पुलिस सिपाही vacancy के द्वारा जल्द ही प्रकाशित की जाएगी। हालांकि ये जो चीजें हैं जल्द ही होगी, जल्द ही होगी, ये, ये तकरीबन 2 से 3 महीने पहले से ही ये 25,000 की बात चल रही है। और ये 25,000 की बात चली क्यों? क्योंकि 2-3, अ, महीने पहले जो है एक अपडेट आई थी जिसमें से जो है ये बोला गया था सीएम के द्वारा कि 25,000 जल्द जो है, अ, इसकी भर्ती कराई जाएगी कांस्टेबल की। और जैसा कि आपको पता है कि मुख्यमंत्री जी ये चीज बात भूल, भूल जाते हैं कि मतलब जो चीज़ बोली जाती है वो चीज़ करनी भी होती है। जैसे प्राथमिक शिक्षक भर्ती पर उन्होंने बोला कि जल्दी भर्ती कराई जाएगी, उन्होंने पुलिस कांस्टेबल पर बोला कि जल्दी भर्ती कराई जाएगी, लेकिन इस, इसको बोलने के बाद वो भूल गए। ना तो उनको कांस्टेबल का कुछ ध्यान है, ना उनको प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर के कुछ ध्यान है। ठीक है, अब सभी जो पार्टियां हैं, सभी जो नेता हैं, वो सभी लोग अपनी विधानसभा की चुनाव की तैयारी में जुट चुके हैं। ऐसे में चाहे प्राथमिक शिक्षक भर्ती के कोई भी अभ्यर्थी हो, वो भी धक्के खा रहे हैं अपनी भर्ती के लिए। बीस बीस लाख, बाईस बाईस लाख यूपी टेट में फॉर्म डाल दिए हैं। अब इससे ये अंदाजा लगाया जा सकता है कितने बेहतरीन तरीके की जो है बेरोजगारी यहाँ पर है। पच्चीस हजार, छब्बीस हजार vacancy के बारे में बताई गई, लेकिन दो महीने हो गए हैं, कोई भी ना तो अभी यूपी पीवीपीबी पर जो है कोई भी ऑफिशियल साइट पर ना तो उसके बारे में कोई अपडेट दी गई है और ना ही कुछ। लेकिन एक जो ये अपडेट आ जाई थी कि जल्दी जो है भर्ती प्रक्रिया शुरू की जा सकती है, तो देखते हैं कि कब ये भर्ती प्रक्रिया शुरू होती है। हालांकि मैं भी इंतजार कर रहा हूं और मैं भी जानकारी लेने की मैं भी कोशिश में रहता हूं कि कहीं से कहीं से भी ऑफिशियल जानकारी हम लोगों को मिल जाए। हालांकि मैं आपको बता दूं अगर अपनी तरफ से कि ये भर्ती कब आएगी, तो ये भर्ती जो है मुश्किल है कि विधानसभा चुनाव से पहले आए। ये भी मैं बता दूं, मैं जो जो मुझे जानकारी मिली, जो मैं खुद गया हूं पुलिस विभाग में या जहां पर भी मैं गया हूं, जहां पर भर्ती है यूपी पीवीपी, जो मैं गया हूं तकरीबन मैं पंद्रह से बीस दिन पहले गया था वहां पर, तो वहां पर मुझे यही जानकारी मिली थी कि नहीं भाई अभी जो है इसके लिए कोई जानकारी ऑफिशियली नहीं है। हाँ ये हो सकता है कि जल्दी इसके लिए कोई घोषणा किया जाए, जो मुझे वहां से जानकारी मिली थी, ये सच्चाई है इसके लिए। ठीक है, बाकी आप लोग तैयारी करते रहे, भर्ती जरूर होनी है। पच्चीस हजार छब्बीस हजार नहीं, ज्यादा भी भर्ती हो सकती है। ये पच्चीस हजार तो मोटा मोटा बता दिया गया था, भर्ती ज्यादा भी हो सकती है, पच्चीस हजार से कम तो नहीं होगी, लेकिन पच्चीस हजार से ज्यादा हो सकती है। वहीं पर हम बात कर लेते हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती। तो ये प्राथमिक शिक्षक भर्ती की अगर हम बात करें तो ये तो सिस्टम की बलि चढ़ गई है ये भर्ती। सही बात बताऊं, अगर मैं आपको बताऊं तो यूनेस्को ने एक रिपोर्ट जारी किया था, जिस रिपोर्ट में इन्होंने कहा था कि सबसे ज्यादा जो vacancy खाली है किसी भी स्टेट में, सिंगल स्टेट में, तो वो है उत्तर प्रदेश। इन पर लिखा रहा, इसमें लिखा था कि over one lakh teacher vacancies in Uttar Pradesh and Bihar highest in the country. यानी कि यहां पर यह बताया गया है, यहां पर आप देख सकते हो उत्तर प्रदेश में तीन लाख तेईस हजार पांच सौ सतहत्तर vacancy के बारे में बताया गया था कि खाली है। या तो यूनेस्को झूठ बोल रही है, या तो उत्तर प्रदेश की सरकार या उत्तर प्रदेश की जो बेसिक शिक्षा मंत्रालय है, या हम कहें कि ये झूठ बोल रहे हैं। अगर यूनेस्को झूठ बोल रही है तो भैया आपने क्यों इक्यावन हजार का हलफनामा लगाया था हाई कोर्ट में, सॉरी सुप्रीम कोर्ट में, कि हमारे यहाँ इतनी पद खाली है। और अगर आपके यहाँ पद खाली है, आपने दो हज़ार उन्नीस में हलफनामा लगाया था, दो हज़ार बीस में लगाया था, डेढ़ साल होने वाले, तो आप उस भर्ती प्रक्रिया को आगे क्यों नहीं बढ़ा रहे हो? सबसे बड़ा सवाल हमारे चैनल के द्वारा से यही है, सभी से, सरकार से भी, और मैं आए दिन मैं इस पर ट्वीट भी करता रहता हूं, ठीक है, कि क्या चीजें हैं, क्या रीजन है। तो इसके लिए आप देख सकते हो तीन लाख तेईस हजार से ज्यादा पद खाली हैं। अगर अभी इसमें से साठ से सत्तर हजार vacancy भी, सत्तर हजार vacancy भी निकाल देना तो सत्तर हजार बेरोजगारी खत्म हो सकती है, और बच्चों का जो बीएड करना, डीएलएड करना जो है वो भी सार्थक हो सकता है। ठीक है, सभी बच्चे जो हैं पढ़ाई कर रहे हैं, कोचिंग ज्वाइन कर रहे हैं, और कोचिंग ज्वाइन करने के बाद में फिर ये सोच रहे हैं कि मैंने कोचिंग क्यों ज्वाइन किया, कहीं कोचिंग ज्वाइन करके हमने गलती तो नहीं कर दी, क्योंकि भर्ती तो आ नहीं रही है और हम चार महीना पहले ही कोचिंग चले आए हैं, पता नहीं भर्ती आएगी भी कि नहीं आएगी। सभी लोग पढ़ाई करिए, जो लोग कोचिंग में वो पढ़ाई करिए, जो जहां पढ़ाई कर रहे हो पढ़ाई करते रहिए।
जो भी होगा अच्छे होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगर हम बात करें, ये एक नोट, एक न्यूज आई थी, ये तो फिलहाल खूब सारी न्यूज आती रहती हैं न्यूज़पेपर के माध्यम से, तो इतनी भर्तियां आ चुकी हैं, अगर उतनी भर्तियां वाकई में सच्चाई में आ जाए ना तो आज उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा रोजगार हो, ये बात बिल्कुल सही है। अगर कोई भी बात मेरी गलत लग रही है ना तो प्लीज कमेंट करके बता दीजिएगा, सर आपकी ये बात गलत लग रही है, ठीक है। और अगर अच्छी लगी तो प्लीज कमेंट करके बताइए कि हाँ मेरी कही गई हर एक बात आपको बिल्कुल सही लगती है, ठीक है। तो प्लीज जो है कमेंट जरूर किया करिए। चलिए अब यहाँ पर देख लीजिए, तो ये न्यूज तो मैं नहीं पढ़ूंगा क्योंकि इस तरीके की बहुत सारी अपडेट आप लोग ऑलरेडी न्यूज में देख चुके हो कि पचहत्तर हजार सहायक शिक्षक की भर्ती होगी। आप इसका स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप ले सकते हो। ये सारी अपडेट बहुत सारी आप देख चुके हो, पचहत्तर हजार होगी, सत्तानवे हजार होगी, पचास हजार होगी, इक्यावन हजार होगी, ऐसे करके बहुत सारी हेडलाइन की आपने प्राथमिक शिक्षक भर्ती की अपडेट देख ली है। दिसंबर में होगी भर्ती, नवंबर लास्ट से शुरू होगी प्रक्रिया, ऐसे करके बहुत से न्यूज देख लिया है और हमने बहुत से न्यूज आपको बता दिए हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। जो हमारी अगली अपडेट है आपको मैं बता दूं, यूपीएसआई उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती के लिए आज जो है admit card जारी होगा, जिनका पहले चरण में पेपर है, जिन लोगों का पेपर जो है बारह तारीख से शुरू है, उन लोगों का आज admit card जो है दो बजे के बाद जो है आपका admit card अपलोड होना शुरू हो जाएगा। तो सभी लोग जिनका भी बारह से है, एग्जाम सिटी वगैरह आपने देख ही लिया होगा, तो आज आपको एग्जाम सेंटर वगैरह सब कुछ मिल जाएगा, किस मीटिंग में आपका पेपर है वो सब आपको आज पता लग जाएगा। तो दो बजे के बाद आपको इंतजार करना है, जैसे ही आ जाएगा admit card अपने इस चैनल के माध्यम से आप सभी को हम सूचित कर देंगे। बस चैनल को सब्सक्राइब किए रहिए और अपना प्यार इस चैनल पर ऐसे ही बनाए रखिए जैसे आप लोग बनाए हो। आप लोगों के प्यार देखकर ना मोटिवेशन मिलता है और जहां होता है वहां मैं चला जाता हूं आपके अपडेट के लिए और सारी अपडेट को बिल्कुल सही तरीके से लाने की मैं कोशिश करता हूं। चलिए वहीं पर हम बात करते हैं, बीएड का डायरेक्ट एडमिशन जो है कल से शुरू हो चुका है और कल जो है इक्कीस हजार सात सौ पैंतालीस लोगों ने डायरेक्ट एडमिशन करवा लिया है, यानी कि पहले दिन। तो जिन लोगों का भी एडमिशन अभी नहीं हुआ है डायरेक्ट में, वो जाके तुरंत अपना डायरेक्ट एडमिशन करवा लें, या जिनका एडमिशन नहीं हुआ अपना एडमिशन करवा लें, क्योंकि बहुत तेजी से लोग बीएड कोर्स में जो है दाखिला ले रहे हैं, क्योंकि एक लाख सीटें बची थी, इक्कीस से बाईस हजार सीटों पर दाखिला हो चुका है, थोड़ी बहुत सीटें और बची हैं जो आज या कल में जो है भर जाएंगी। तो आप लोग जल्दी करिए ताकि आप लोगों को भी अपनी जो है एक सीट मिल सके, ठीक है। इसमें भाग कौन ले सकता है, तो इसमें भाग ले सकते हैं जिन लोगों ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन बीएड का किया था और उन्होंने बीएड एंट्रेंस का एग्जाम दिया था। एग्जाम देना कंपलसरी है क्योंकि एक रिजल्ट आता है जिसमें स्टेट रैंक वगैरह लिखी होती है, आपका रिजल्ट लिखा होता है, भले ही नंबर आपको जीरो मिले हो उस एंट्रेंस एग्जाम में, लेकिन एग्जाम देना कंपलसरी है। बिना एग्जाम दिए आप लोग जो है इसमें भाग नहीं ले सकते हैं। तो इतनी सारी अपडेट थी, उम्मीद करता हूं आपको सारी अपडेट बहुत अच्छी लगी होगी, सब कुछ सही लगी होगी। तो प्लीज एक लाइक आपका मुझे चाहिए और सिर्फ एक ग्रुप में आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, ज्यादा नहीं, एक ग्रुप जो भी आपकी स्टडी ग्रुप है या कोई भी ग्रुप है, एक ग्रुप में आप इसे शेयर कर दीजिए, ताकि अगर आपको सही अपडेट मिल रही है तो सभी लोगों को सही अपडेट मिले। क्योंकि मेरे चैनल का मानना यह है कि न्यूज कम से कम लाओ, लेकिन जो भी लाओ हंड्रेड परसेंट सही लाओ। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अपनी अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।